Experience curve. Experience curve को कई लोग सिमिलर जो है नेचर में लर्निंग कर्व के नाम से भी जानते हैं। मतलब efficiency increases as experience is gained by the worker through repetitive productive work. कोई भी व्यक्ति जब लगातार एक जैसा काम करता रहता है, करत करत अभ्यास, आदमी परफेक्ट बन ही जाता है। शुरू में हो सकता है वो परफेक्ट नहीं हो, लेकिन करत करत अभ्यास क्या हो जाता है, परफेक्ट बन जाता है। तो एक्सपीरियंस कर्व का बड़ा फायदा होता है। अब मैं अपनी बात करूं, मुझे याद आता है <clears throat> जब मैं अपने इंजीनियरिंग कॉलेज में अपने एम सी ए के जूनियर स्टूडेंट्स को पढ़ा रहा था, वो मेरी पहली क्लास थी इंजीनियरिंग कॉलेज के बच्चों की एम सी ए के। तो बड़ा कोट टाई लगा के ऐसे सर्दी के माहौल में गया था और घर से करीब करीब दो ढाई घंटे का लेक्चर तैयार करके गया था और मैंने कहा आज तो बस फोड़ ही डालेंगे। लेकिन आप विश्वास करें पंद्रह मिनट में, उस ज़माने में तो ऐसे डिजिटल होते ही नहीं थे काम, है ना, मैं बात कर रहा हूँ about ninety two ninety three की, तो चौक से बोर्ड पे लिखा जाता था, ब्लैक बोर्ड होता था, चौक वाइट चौक से हम लिखते थे। पंद्रह मिनट में तो जो मैं पढ़ के आया था मामला खत्म हो गया, और उस भरी सर्दी में पसीना टपक रहा था मेरे, है ना। मेरे अपने जूनियर सामने बैठे थे जिनसे मैं रोज बात करता था, मतलब मैं सीनियर होके डिग्री ले ली थी, वो और मेरे जूनियर थे, तो मुझे पंद्रह मिनट ही लगे, वो जितना पढ़ के आया था काम खत्म हो गया, गला सूखने लगा। और आज की परिस्थिति में अगर हम बात करें, तैंतीस साल निकल गया, चौंतीसवां शुरू हो चुका है, तो आज हम धारा प्रवाह लेवल पे कहीं भी बोल सकते हैं, किसी भी मंच पे बोल सकते हैं। और आपको पता ही है Batra Sir केवल एजुकेटर ही नहीं है, सोशल सर्कल में भी उतना ही एक्टिव है, पॉलिटिकल सर्कल में भी उतना ही एक्टिव है। मैंने बताया था आपको Batra Sir अपने जोधपुर शहर में पचास हजार सिख समाज के, सिंधी समाज के, पंजाबी समाज के परिवारों के जनरल सेक्रेटरी हैं, तो पॉलिटिकली भी बड़ी एक्टिव है। कोई भी सरकार बने, हमें उनकी आवश्यकता तो होती ही है, उनको भी हमारी उतनी ही आवश्यकता होती है। और इस समय तो जैसा मैं कह रहा हूं आपको, चाहे मेरे एरिया की कॉरपोरेटर हो, पार्षद हो, उसको चुना के हम ही लाया करते हैं। हमारे एरिया के जो विधायक होते हैं, हैं इस बार तो वो बहुत अच्छी बात है, वो मेरे स्टूडेंट भी रहे हुए हैं और मेरे स्कूलमेट भी रहे हुए हैं, मिस्टर अतुल भंसाली, वो इस समय आप देख रहे हैं एम एल ए बन के जा चुके हैं। हम मेयर अपनी खुद की जिता के लाया करते हैं। और इवन सांसद महोदय जो हमारे जोधपुर से आते हैं, जो केंद्र में जल शक्ति मंत्री भी हैं, गजेंद्र सिंह जी शेखावत, परम मित्र हैं और यूनिवर्सिटी के दिनों से हमारी पहचान है। और साथ साथ वो हमारे भी छात्र नेता रहे हुए हैं। जब इंजीनियरिंग कॉलेज में जनरल सेक्रेटरी हुआ करता था तो वो हमारे पूरे यूनिवर्सिटी के अध्यक्ष हुआ करते थे। तो इतना पुराना नाता रहा हुआ है हमारे उन सब लोगों से और डायरेक्ट जान पहचान है। आज भी कभी हम फोन करते हैं तो पहले ही बार में उनका फोन पिक होता है, चाहे मैं केंद्रीय मंत्री जी, जल, जल शक्ति मंत्री जी गजेंद्र सिंह जी को फोन करूं। तो ये क्या दर्शाता है कि आज हमें कोई भी काम करने के लिए किसी का मुंह देखने की आवश्यकता नहीं पड़ता। लेकिन क्या ये डे वन से ऐसी स्थिति थी? मुझे भी तैंतीस पैंतीस साल एजुकेशन सेक्टर में, सोशल लाइफ में, धार्मिक संगठनों में, पार्टी के लिए काम करते हुए इतना समय हो गया है कि अब Batra Sir की वो स्थिति है कि अगर सरकार बन रही है तो सरकार में भी कुछ विधायक जिनके साथ मैं रोज उठता बैठता हूं, वो आज जो है हमारे राजस्थान की विधानसभा में, मतलब कम से कम पांच नाम तो मैं गिना सकता हूं जिनके साथ मेरा उठना बैठना है। तो आप सोचें दो सौ लोगों की हमारी विधानसभा में पांच जो एम एल ए हैं जिनके साथ आपके Batra Sir का उठना बैठना है, क्या ये डे वन से हो गया? बिल्कुल नहीं। इसके लिए मुझे भी एक एक्सपीरियंस कर्व का, लर्निंग कर्व का एक्सपीरियंस लेना पड़ा। तो आप समझे, एक्सपीरियंस और लर्निंग कर्व बिजनेस में भी उतना ही हेल्पफुल है। बजाज कंपनी स्कूटर के क्षेत्र में नंबर वन क्यों बनी? क्योंकि स्कूटर बनाने का गहरा अनुभव उनको। इसी तरीके से हुंडई कंपनी कारों में अग्रणी क्यों बनी? कारों को बनाने का इतना अनुभव। टाटा कंपनी ऑटोमोबाइल में नंबर वन क्यों बनी भारत में? क्योंकि लंबा चौड़ा अनुभव। तो और आज की तारीख में बात करें तो सबसे दुनिया के लोकप्रिय नेता मोदी जी ऐसे कैसे बने? उनको कोई प्रीवियस अनुभव तो नहीं था। दो हज़ार दो में अचानक ही उनको संगठन से लाके अटल बिहारी वाजपेयी ने जो है वो मुख्यमंत्री बना दिया गुजरात का, कोई प्रायर एक्सपीरियंस नहीं था, लेकिन करत करत अभ्यास बारह तेरह साल उन्होंने जो है वो संभाला गुजरात को और अब संभाल रहे हैं वो देश को। तो जो उनको एक्सपीरियंस हुआ है उसका फायदा आज देश को मिल रहा है। तो हम ये कह रहे हैं एक्सपीरियंस करने के बाद में आप ज्यादा लाभदायक हो जाया करते हैं, <clears throat> क्योंकि आप आपको पता होता है कहां मैं कॉस्ट को बचा सकता हूं, कहां प्रॉब्लम होने को बचा सकता हूं। तो जब आपके पास एक्सपीरियंस होता है, यूनिट कॉस्ट डिक्लाइन करती है, क्योंकि आप वो तरीके खोज लेते हो कि मैं पैसा कैसे बचा सकता हूं। Firm accumulate experience in terms of cumulative volume of production, ठीक है, as we learn as we grow. जैसे जैसे हम काम करते जाते हैं वैसे वैसे हम सीखते जाते हैं। हम ये नहीं कह रहे कि जब आप काम कर रहे होते तो आपसे गलतियां नहीं होंगी, गलतियां होंगी, आप सीखोगे, है ना। मेरे शब्दों में अगर मैं बात करूं तो मेरे लिए इस शब्द इस शब्द का ये एब्रीवेशन है, मेरे लिए इसका मतलब है फर्स्ट अटेम्प्ट इन लर्निंग, मतलब मैंने ये काम पहली बार किया और मैं इससे कुछ सीखा, ठीक है। मैं हमेशा कहा करता हूं, दूध के फटने से वही लोग परेशान हुआ करते हैं जिनको उससे पनीर या मावा बनाना नहीं आया करता। अरे दूध फट गया, दूध फट गया, नुकसान हो गया। कोई नुकसान नहीं हुआ, आज मजा आ गया, आज घर पे बैठ बना हुआ मावा खाएंगे, आज घर पे बनी हुई पनीर खाएंगे। आपने देखा होगा ये जो बड़े बड़े मिठाई की दुकान वाले हैं वो रोज तो दूध फाड़ते हैं चला के, तो आपको क्या चिंता होने लगी है? आप अगर आपके घर पे भी दूध फट गया है तो कोई बात नहीं, प्रभु की इच्छा है आज आप दूध की बजाय इससे पनीर या मावे का सेवन करें। इसलिए हर चीज को एक अवसर के तौर पे लेना चाहिए और Batra Sir ने तो अपनी जिंदगी में यही सीखा है।
ठीक है ना। अपने मन की हो जाए तो बहुत अच्छा, और अगर ना हो तो और भी ज्यादा अच्छा। मेरी दादी जी कहा करती थी, जो होता है वो बढ़िया के लिए होता है, अच्छे के लिए होता है। अगर आपने जैसा सोचा, प्लानिंग की, स्ट्रेटेजिकली चले और अगर आपकी चीज हो गई बहुत बढ़िया बात, नहीं हुई तो इससे जो एक्सपीरियंस मिला कि ये ये करने से सफलता नहीं मिलती, अगली बार इसको दोहराएंगे और कोशिश करेंगे कि ये गलतियां हमसे ना हो, नहीं दोहराएंगे अपन। बात आ रही समझ में? तो ये बेनिफिट है हमारा एक्सपीरियंस कर्व का। लार्जर फर्म जो इंडस्ट्री में हुआ करती हैं वो अपनी कॉस्ट को लोअर इसीलिए रह पाती हैं स्मॉलर कंपनी के मुकाबले, क्योंकि उनके पास होता है लर्निंग इफेक्ट का एक्सपीरियंस, इकोनॉमीज ऑफ स्केल पे काम करने का तरीका, प्रोडक्ट की रीडिजाइन और बाकी सब चीजें। एक्सपीरियंस कर्व के कुछ फीचर्स होते हैं। पहला फीचर क्या होता है? बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन ग्रो करती है तो हमारा एक्सपीरियंस भी ग्रो करता है। अब जैसे Batra Sir कहते हैं, अब चौंतीसवां साल शुरू हो गया Batra Sir के एक्सपीरियंस का, अड़सठ अटेम्प्ट के एक्सपीरियंस के साथ है। अब मुझे बताओ, ये चीज जो Batra Sir के पास है इसको कोई मुझसे छीन सकता है क्या? या कोई मेरे बराबर इमीडिएटली आ सकता है क्या कि कल को कोई किसी ने पढ़ाना शुरू कर दिया, या जैसे कोई पहले एफ एम का टीचर था और उसने कहा हो ये तो मेरा सब्जेक्ट हो गया एफ एम एस एम, अब एस एम भी मैं पढ़ाऊंगा। तो आप खुद बताओ, जिसने एस एम कभी नहीं पढ़ाया और जिसने एस एम लगातार पढ़ाया है, दोनों के पढ़ाई के तरीके में फर्क होगा कि नहीं होगा? एक नया नया एम बी बी एस डॉक्टर बन के अभी आया है और एक दशकों से दशकों से मेडिकल सेवाएं दे रहा है, क्या दोनों डॉक्टर बराबर हो जाएंगे क्या? एक नया नया जो एफ एम पढ़ के एस एम पढ़ाना शुरू हुआ है, नया एम बी बी एस डॉक्टर है, क्या वो एक पुराने सीनियर डॉक्टर के बराबर सुविधाएं दे पाएगा आपको? क्या उसे पता है इस पेपर में किस तरीके से चीजें आती है? उसके लिए तो केवल पैसा कमाने का जरिया हो सकता है कि चूंकि मेरा एफ एम का कोर्स बिकता है तो बच्चा जो है वो भ्रम में आके या मेरी मार्केटिंग स्किल के तहत एस एम भी ले लेगा मुझसे, है ना। और हो सकता है कुछ बच्चे ले भी लें, उसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन क्या उसका फायदा स्टूडेंट को मिलेगा? नहीं मिलेगा, क्योंकि एस एम में जो एक्सपर्टीज चाहिए, जो लर्निंग कर्व का एडवांटेज है, जो केस सिनेरियो को डील करने का तरीका है, पेपर सेटर एग्जामिनर की तरह बताने का तरीका है, वो तो कोई एक्सपीरियंस टीचर ही बता सकता है। वो आपको कोई एफ एम का टीचर जो केवल एफ एम पढ़ाता था कभी नहीं बता पाएगा। बात आ रही है समझ में? इसलिए Batra Sir हमारे हमेशा लाइव किचन एग्जाम्पल से पढ़ाते हैं, जो जिंदगी में घटित होते हैं उनसे चीजें तुरंत समझ में आती है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं, if you are not not taking classes from here, then you are missing so many things, क्योंकि वो चीजें आपको कोई और शायद ही दे पाएगा, वो लर्निंग कर्व और एक्सपीरियंस कर्व से ही आया करती हैं। एक्सपीरियंस जो होता है वो एक एंट्री बैरियर हो जाता है कि इस इंडस्ट्री में कोई आता नहीं है कि भाई इतने एक्सपीरियंस के सामने क्या जाके हम करेंगे, टिक नहीं पाएंगे, इतनी कम कॉस्ट पे वो ऑफर कर रहे हैं, हम टिक नहीं पाएंगे। अच्छा, लार्ज और सक्सेसफुल ऑपरेशन जो होते हैं वो हमारे ऑर्गेनाइजेशन के एक्सपीरियंस कर्व से आता है। जो सफलतम कंपनियों को आप देखेंगे भी ना तो उनकी सफलता के पीछे उनका कहीं ना कहीं एक्सपीरियंस बोला करता है। तो ये कुछ फीचर्स है इसके। अगर आप चार्ट को ध्यान से देखेंगे तो आप देख रहे हैं जैसे जैसे मेरा प्रोडक्शन बढ़ता चला जा रहा है, मेरी कॉस्ट में कमी होती चली जा रही है।
मतलब मेरा प्रोडक्शन बढ़ के इतना हो गया और मेरी कॉस्ट घट के इतनी होगी। पहले इतनी थी, आप देखो पहले इतनी थी, पहले मेरा प्रोडक्शन था पी वन तो मेरी कॉस्ट थी सी वन, ज़्यादा थी। फिर मेरा प्रोडक्शन बढ़ के हो गया पी टू, प्रोडक्शन में बहुत ज़्यादा हो गया तो मेरी कॉस्ट घट के हो गई सी टू। तो P one is greater than P two, production जो पी वन है, नहीं P two is greater than P one, production जो है वो P two is greater than P one, लेकिन जो हमारी कॉस्ट है C one that is greater than C two. तो आप देख रहे हैं प्रोडक्शन जैसे जैसे बढ़ता है पर यूनिट कॉस्ट हमारी कम होती चली जाती है।